नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आर के क्लासेस में। काफ़ी दिनों के बाद जो है वीडियो आ रही है। वैसे हम लोग मुख्य रूप से मेंस के टॉपिक पर ही फोकस रखेंगे, लेकिन देखिए एग्ज़ाम का डेट अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि आयोग में जितने भी जो जिम्मेदार कर्मचारी बैठे हैं, अगर कहीं ना कहीं ऐसा आप कह सकते हैं कि नोटिस से पहले जो है पेपर में आ जाता है, लगता है कि उन सभी के बाप जो हैं अखबार में ही बैठे हुए हैं। एकदम स्टूडेंट फ्रेंडली रवैया नहीं है, तानाशाही चल रही है, सभी को आप लोगों को पता होगा। खैर उस पर तो बात होती रहेगी। फ़िलहाल हम लोग ये समझ लेते हैं कि एग्ज़ाम जब भी हो रिवीजन बहुत ज़रूरी है, इसीलिए 30 डेज़ lucent CHALLENGE में हम लोग lucent के ही टॉपिक्स को कवर करेंगे। इस बुक को आप लोगों ने लाखों बार पढ़ रखा होगा, तो एक बार और सही। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास वाले बेल आइकन को दबा लें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। जल्द ही एक दिन दो दिन के बाद हम लोग मेंस की वीडियो को स्टार्ट कर देंगे। एक और बात कि इसमें जो चीज़ भी हम लोग पढ़ेंगे वो lucent के ऊपर ही बेस रहेगा। इसमें मेरा अपना कोई भी एफर्ट नहीं है, बस जो लिखना और वीडियो बनाना, इतना ही योगदान। सबके पास बुक होगा, आप इसको सिर्फ जब ऑफ टाइम में है तो ज़रूर देखिए, क्योंकि कई बार चीज़ें होती है कि अगर आप देखते हैं तो सुनते हैं तो याद होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। कहता है यूरोप में उसके संपूर्ण क्षेत्रफल में सबसे ज़्यादा मैदानी भाग है। सवाल अगर आपसे पूछ ले कि किस महाद्वीप में संपूर्ण क्षेत्रफल का मैदानी भाग सर्वाधिक है, तो ध्यान रखिएगा वो है यूरोप में। आगे कहता है कि अफ्रीका में उसके संपूर्ण क्षेत्रफल में सबसे ज़्यादा पठारी भाग है। सवाल आपसे ऐसा भी पूछ सकता है कि किस महाद्वीप में उसके संपूर्ण क्षेत्रफल में पठारी भाग जो है ये सर्वाधिक है, तो ध्यान रखिएगा ये है अफ्रीका में। नेक्स्ट है कि एशिया में उसके संपूर्ण क्षेत्रफल में सबसे ज़्यादा पर्वत और पहाड़ी है। किस महाद्वीप में संपूर्ण क्षेत्रफल में पर्वत एवं पहाड़ी का विस्तार है, तो ध्यान रखिएगा एशिया में। मैदान हो गया यूरोप, पठार हो गया अफ्रीका, पर्वत पहाड़ी हो गया एशिया, ध्यान रखना है। आगे कहता है कि अफ्रीका महाद्वीप एकमात्र महाद्वीप है जिससे कि कर्क रेखा, भूमध्य रेखा और मकर रेखा ये तीनों गुजरता है। ध्यान रखिएगा, कर्क रेखा, भूमध्य रेखा और मकर रेखा ये अफ्रीका महाद्वीप से होकर के गुजरता है तीनों। नेक्स्ट जो फैक्ट है, कहता है कि एशिया महाद्वीप को विषमताओं का महाद्वीप कहते हैं। सवाल अगर हमसे पूछ ले कि किस महाद्वीप को विषमताओं का महाद्वीप कहते हैं, तो एशिया को। एशिया के बारे में भी हम लोगों ने यह पढ़ा कि यहाँ पर उसके संपूर्ण क्षेत्रफल का पर्वत और पठारी भाग सर्वाधिक होता है।
दक्षिण अमेरिका को पक्षियों का महाद्वीप कहा जाता है। सवाल अगर आपसे पूछ ले कि निम्न में से किस महाद्वीप को पक्षियों का महाद्वीप कहते हैं, दक्षिण अमेरिका। आगे है ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश कहते हैं। सवाल आपसे पूछ ले कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को मतलब या प्यासी भूमि का देश किसे कहते हैं, ऑस्ट्रेलिया को, ध्यान रखिएगा। वहीं अफ्रीका महाद्वीप को अंध महाद्वीप कहते हैं, अंध महाद्वीप। आगे है कनाडा के राज्य ब्रिटिश कोलंबिया को पर्वतों का सागर कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, पर्वतों का सागर किसे कहते हैं, ब्रिटिश कोलंबिया को। विश्व के 26% भूभाग पर पर्वत पाया जाता है। ध्यान रखिएगा, कुल कितने प्रतिशत भूभाग पर पर्वत पाया जाता है, 26 पर। और इन सब पर 1% जनसंख्या, जनसंख्या जो है ये निवास करती है। क्लियर है? आगे देखिए, सब महाद्वीप के प्रमुख पर्वत जो लंबा ऊंचा है उसको देख लेंगे क्योंकि ये पूछा जाता है। दक्षिण अमेरिका का सबसे लंबा पर्वत श्रृंखला एंडीज है। दक्षिण अमेरिका का सबसे लंबा पर्वत श्रृंखला कौन सा है? एंडीज। वहीं अगर बात करें कि दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो ये एकांकागुआ है, ध्यान रखिएगा। पहला हम लोगों ने पढ़ा ये जो एंडीज पर्वतमाला ये सबसे लंबा है और इस पर्वतमाला ये लंबा अलग है और ऊंचा अगर पूछे तो ध्यान रखिएगा वो है एकांकागुआ दक्षिण अमेरिका में। बात करें उत्तरी अमेरिका का तो कहता है कि उत्तरी अमेरिका का सबसे लंबा पर्वत श्रृंखला रॉकी है, रॉकी। और उत्तरी अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी माउंट मैकिनले है, माउंट मैकिनले। रॉकी है वो जो है छत पे चढ़ गया है, उसको आप क्या कह रहे हैं, उतरने के लिए बोल रहे हैं, फिर कह रहे हैं रॉकी उतरो और किन ले मतलब खरीद ले, कोई टॉफ़ी वगैरह खरीद ले। तो ध्यान रखिएगा, ऐसे भी आप याद रख सकते हैं। बात करें रॉकी पर्वत का सबसे ऊंचा जो चोटी है यह है माउंट एल्बर्ट। ध्यान रखिएगा, सवाल आपसे पूछ सकता है कि रॉकी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो माउंट एल्बर्ट। क्लियर है? आगे कहता है कि अफ्रीका का सबसे लंबा पर्वत श्रृंखला एटलस है। अफ्रीका का सबसे लंबा पर्वत श्रृंखला क्या है? एटलस, ध्यान रखिएगा। और एटलस पर्वत की सबसे ऊंची चोटी माउंट टुबकल है, टुबकल। ध्यान रखिएगा, फ्री का जो है एटलस है, किसी को आप कह रहे हैं तू कल लियो, तू कल लियो, टुबकल। आगे है एशिया का सबसे लंबा पर्वत श्रृंखला हिमालय है, ध्यान रखिएगा, एशिया का सबसे लंबा पर्वत श्रृंखला हिमालय है और माउंट एवरेस्ट जो है सबसे ऊंची चोटी है। वहीं बात करें ऑस्ट्रेलिया का सबसे लंबा पर्वत श्रृंखला ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ध्यान रखिएगा, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। और ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी कोश यूस्को है, कोश यूस्को। आगे देखते हैं, कहता है कि यूरोप का सबसे लंबा पर्वत श्रृंखला स्कैंडिनेवियन है। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, स्कैंडिनेवियन जो पर्वत श्रृंखला है यह यूरोप का सबसे लंबा पर्वत श्रृंखला है। वहीं अगर हमसे पूछ ले कि यूरोप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है तो ध्यान रखिएगा ये है एल्ब्रुस। ठीक है, एल्ब्रुस जो है यूरोप की सबसे ऊंची चोटी है। आगे कहता है कि आल्प्स पर्वत जो है ये मध्य यूरोप में है और फ्रांस, ऑस्ट्रिया, जर्मनी एवं स्विट्जरलैंड में विस्तार है। सवाल पूछा जाता है कि किस जगह इसका विस्तार नहीं है, तो ध्यान रखिएगा कि फ्रांस, ऑस्ट्रिया, जर्मनी और स्विट्जरलैंड में इसका विस्तार है, ध्यान रखिएगा। कहता है आल्प्स पर्वत श्रृंखला की सर्वोच्च चोटी जो है ये माउंट ब्लैंक है, माउंट ब्लैंक। ध्यान रखिएगा, आल्प्स पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? Mount blank. और आल्प्स पर्वत श्रृंखला से राइन नदी निकलता है। सवाल आपसे पूछ सकता है कि राइन नदी कहाँ से निकलती है, तो ध्यान रखिएगा आल्प्स पर्वत श्रृंखला से। बात करें जूरा पर्वत की, तो ध्यान रखिए जूरा पर्वत जो है ये फ्रांस एवं स्विट्जरलैंड के बीच में जो है सीमा बनाता है, जूरा पर्वत। ठीक है, जूरा पर्वत किसके बीच सीमा बनाता है? फ्रांस एवं स्विट्जरलैंड के बीच। वहीं अगर बात करें पिरेनीज पर्वत का, पिरेनीज पर्वत जो कि बिहार दरोगा में पूछा गया था, तो ध्यान रखिएगा ये जो पिरेनीज पर्वत है ये फ्रांस और स्पेन के बीच सीमा बनाता है। Jura France Switzerland, Pyrenees France और स्पेन। अगर आपसे पूछ ले कि ब्लैक फॉरेस्ट कहाँ पर है पर्वत, तो ध्यान रखिएगा जर्मनी में। अगर हमसे पूछे व्हाइट एंड ब्लैक माउंटेन कहाँ पर है, तो ध्यान रखना है यह यूएसए में है। अराकान योमा पर्वत बिहार दरोगा में पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा ये म्यांमार में है। बात करें अराकान योमा पर्वत की सबसे ऊंची चोटी ये माउंट विक्टोरिया है, ध्यान रखिएगा। अराकान योमा पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? Mount Victoria। और ये अराकान योमा पर्वत कहाँ पर है? म्यांमार में। आगे कहता है गोलन पहाड़ी, ये ध्यान रखिए मिडिल एशिया में है, जो कि सीरिया एवं इजराइल के बीच सीमा बनाता है। ध्यान रखिएगा, सवाल आपसे पूछ सकता है कि कौन सी पहाड़ी सीरिया एवं इजराइल के बीच सीमा बनाता है, ये पहाड़ी है गोलन पहाड़ी। इन्हीं क्षेत्रों से संबंधित एक क्वेश्चन BPSC में भी पूछा गया था।
आगे है दक्षिणी आल्प्स पर्वत। दक्षिणी आल्प्स पर्वत ये न्यूजीलैंड में है। ड्रैकन्सबर्ग पर्वत, ध्यान रखिएगा, ड्रैकन्सबर्ग पर्वत जो है ये दक्षिण अफ्रीका में है। ड्रैकन्सबर्ग पर्वत कहाँ स्थित है? दक्षिण अफ्रीका में। माउंट टिटलिस ये स्विट्जरलैंड में है। ध्यान रखिएगा, माउंट टिटलिस कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में। तितली स्वीट होता है देखने में, तो ध्यान रखिएगा टिटलिस स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट कहता है एपिनाइन पर्वत इटली में, मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। एपिनाइन पर्वत कहाँ पर है? इटली में। एपिनाइन इटली। सियरा माद्रे पर्वत, सियरा माद्रे ये मैक्सिको में है, माद्रे मैक्सिको। सियरा नवादा ये यूएसए में है, ध्यान रखिएगा। अपलेशियन पर्वत भी यूएसए में है। अपलेशियन पर्वत कहाँ पर है? यूएसए में। माउंट किलिमंजारो तंजानिया में है। ये विश्व का प्रमुख पर्वत से संबंधित इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट हमें मिला था। उम्मीद है आपका अच्छे से रिवीजन हुआ होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।